अर्थ ना अपना जो ऑर्बिट है, जो इसका रास्ता है सन के चारों चक्कर लगाने का, वो कुछ ऐसा है, बिल्कुल ऐसे ऐसे ही लगाता है अर्थ। मैं ये आसमान वाले चांद के बारे में बात कर
Every single day, I'm gonna make something great.
कि अर्थ का एक्सिस कहां होता है, Orbital plane कहां होता है।
That's my way.
चलो एक एक।
Every single day, I'm gonna make something great. That's my, that's my way.
Hello everyone, this is Prem, welcome to educational hix. यार आज के इस वीडियो में हम Class 8 NCERT Science के Chapter number 17 Stars and The Solar System के Part 4 को पढ़ने वाले हैं। हमने ऑलरेडी इस चैप्टर से 3 पार्ट्स अपलोड कर दिया है। अगर आपने उन तीनों पार्ट्स की वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उन तीनों पार्ट्स की वीडियो की लिंक मिल जाएगी। Please click on the link और उन वीडियोस को जरूर देखो। Now let's start from Jupiter. ये पार्ट इस पर्टिकुलर चैप्टर का लास्ट पार्ट होने वाला है और इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कि जुपिटर क्या है, जुपिटर के जो आगे वाला प्लैनेट है सैटर्न किसे कहते हैं, नेपच्यून, यूरेनस क्या होता है, और भी चीजों के बारे में हम पढ़ेंगे कि जैसे एस्टेरॉइड्स, कॉमेट्स, मेटियोर्स क्या होते हैं, आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स किसे कहते हैं। तो इन सारी चीजों के बारे में हम पढ़ेंगे। सो बिना टाइम वेस्ट किए चलो स्टार्ट करते हैं। Now what actually is Jupiter. अगर तुमसे कोई पूछे कि जुपिटर क्या है तो बोल देना हिंदी में जुपिटर को बृहस्पति कहते हैं। हमें पता है कि हमारे हफ्ते में 7 दिन होते हैं ना, सोमवार, मंगलवार, बुधवार और एक होता है बृहस्पतिवार जिसको हम इंग्लिश में थर्सडे का नाम देते हैं, ठीक है। तो ये जो बृहस्पतिवार का नाम है ना वो जुपिटर के नाम पर ही रखा गया है। जी हाँ, चलो तो जान लेते हैं जुपिटर क्या है। Jupiter is the largest planet of the solar system. Jupiter हमारे Solar System का, हमारे आठों प्लैनेट्स में से सबसे बड़ा वाला प्लैनेट है जुपिटर। जुपिटर इतना ज्यादा बड़ा होता है कि लगभग 1300 अर्थ इस जुपिटर के अंदर आसानी से फिट किए जा सकते हैं। मतलब समझ लो कि जितना बड़ा जुपिटर है ना, उतना अगर हम 1300 अर्थ को ले लेना तब उसके बराबर होगा। आप इस फिगर को देखो, इस फिगर को देखकर आपको लग रहा होगा कि जुपिटर इतना बड़ा है, इस जुपिटर के अंदर छोटे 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 कितने सारे अर्थ रखे गए हैं, लगभग 1300 अर्थ रखे गए हैं। तो ये तो बात हो गई साइज की कि जुपिटर साइज में कितना बड़ा है अर्थ से, लगभग 1300 गुना बड़ा है। अगर हम वजन की बात करें तो जुपिटर का वजन अर्थ से 318 गुना बड़ा होता है, 318 टाइम्स जुपिटर का वजन अर्थ से ज्यादा होता है। मतलब अगर हम अर्थ की बात करें, मान लो अर्थ 1 किलो का है तो जुपिटर हमारा 318 किलो का होगा, मतलब लगभग 318 टाइम्स जितना भी वजन अर्थ का है, जितना भी मास अर्थ का है, अर्थ से लगभग 318 टाइम्स गुना और ज्यादा मास है इस जुपिटर का और ज्यादा वजन है इस जुपिटर का। तो अभी आप समझ गए होंगे कि जुपिटर का साइज और वजन कितना है, बिल्कुल समझ गए होंगे। It rotates very rapidly on its axis. बाकी प्लैनेट्स की तरह ये जुपिटर भी अपने डंडी पर गोल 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 घूमता है, जिसको हम रोटेशन कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले यार मैं तुमको कुछ जानकारी दे देता हूं, कुछ नॉलेज दे देता हूं कि एक्सिस क्या होता है, इक्वेटोरियल प्लेन किसे कहते हैं, ऑर्बिटल प्लेन किसे कहते हैं, ये सारी चीजें जान लो, लेकिन प्रैक्टिकल वीडियो के थ्रू। चलो चलते हैं। Hi everyone, this is Prem. आज के इस वीडियो में आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा कि अर्थ का एक्सिस कहाँ होता है, अर्थ का इक्वेटर कहाँ होता है, इक्वेटोरियल प्लेन कहाँ होता है और ऑर्बिटल प्लेन कहाँ होता है। चलो एक एक करके देखते हैं यार। देखो पहले सबसे पहले ये जान लो कि अर्थ हमारा ना ऐसे नहीं होता, अर्थ हमारा सीधा बिल्कुल नहीं होता, अर्थ थोड़ा सा टिल्टेड होता है, थोड़ा सा टेढ़ा होता है। ठीक है, समझ गए। अब देखो तुमको अर्थ के बीच में से एक लाइन दिख रही होगी, ये लाइन देख रहे हो, ये लाइन देख रहे हो, ये लाइन अर्थ की एक्सिस कहलाती है। क्या कहलाती है? ये अर्थ की एक्सिस कहलाती है, क्योंकि इसी डंडे पर अर्थ अपना रोटेशन करता है, गोल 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 घूमता रहता है। ठीक है, अब ये लाइन जो तुम देख रहे हो ना, ये लाइन अर्थ का ऑर्बिटल प्लेन कहलाता है। ऑर्बिटल प्लेन मतलब अर्थ ना अपना जो ऑर्बिट है, जो इसका रास्ता है सन के चारों चक्कर लगाने का, वो कुछ ऐसा है, बिल्कुल ऐसे ऐसे ही लगाता है अर्थ। तो जो ये वाली लाइन है ये अर्थ का ऑर्बिटल प्लेन है, ऑर्बिटल प्लेन। ठीक है, अब पूछोगे कि भैया ये क्या है? ये अर्थ का इक्वेटर है, ये अर्थ का इक्वेटर है। देख रहे हो, ये इक्वेटर अर्थ को दो हिस्सों में डिवाइड कर रहा है, कर रहा है कि नहीं? तो ये अर्थ का इक्वेटर है। अब आप अगर इतना जान गए तो मेन पॉइंट पर आते हैं कि मैं आपको सिखाना क्या चाहता हूं। देखो ये हमारा ऑर्बिटल प्लेन, ये हमारा एक्सिस और ये है इक्वेटर। ठीक है, आपको पता है इक्वेटर और एक्सिस 90 डिग्री पर है। देखो ऐसे देखो, खड़े खड़े देखो तो तुमको लगेगा ये और ये, ये और ये दोनों 90 डिग्री पर है। लग रहा है कि नहीं? बिल्कुल लग रहा है। तो अर्थ हमारा कुछ ऐसा ही रहता है। ठीक है, तो आपको यह जानना जरूरी है कि ये जो अर्थ का एक्सिस है ये ऑर्बिटल प्लेन से 66.5 डिग्री एंगल पर झुका हुआ है। कितने एंगल पर? 66.5 डिग्री एंगल पर। और हमारा ये जो इक्वेटोरियल है, ये जो इक्वेटर है और ये जो ऑर्बिटल प्लेन है, इन दोनों के बीच में 23.5 डिग्री का एंगल बनता है। ठीक है, so this is all about this practical. आपको मैं एंगल समझाना चाहता था। ठीक है, सो लेट्स मूव फर्दर।
अच्छा, अभी आपने प्रैक्टिकल वीडियो तो देख लिया, आपको पता चल गया होगा कि एक्सिस किसे कहते हैं, ऑर्बिटल प्लेन किसे कहते हैं, इक्वेटोरियल प्लेन किसे कहते हैं, कितना एंगल होता है एक्सिस और ऑर्बिटल प्लेन के बीच में। ये सारी चीजें अभी हमने जस्ट वीडियो में पढ़ी। चलो आगे बढ़ते हैं। जुपिटर के बारे में और भी बहुत सारी चीजें हैं कि Jupiter has a large number of satellites. देखो जुपिटर एक दूर का प्लेनेट है, सन से वो काफी दूर है, और जितना ज्यादा प्लैनेट्स दूर होता है ना उतने ज्यादा उस प्लेनेट पर सैटेलाइट्स होते हैं। जैसे जुपिटर के पास अगर मैं बताऊं ना तो 79 सैटेलाइट्स हैं। अर्थ के पास अपना केवल एक ही सैटेलाइट है मून, लेकिन इस जुपिटर के पास 79 मून्स हैं। समझ जाओ कितने सारे मून्स हैं। और इन 79 मून्स में से चार इसके बहुत बड़े-बड़े मून हैं जो आपको जुपिटर के अगल-बगल दिख जाएंगे अगर आप टेलीस्कोप से देखते हो तो। ठीक है, इस जुपिटर के अगल-बगल एक रिंग भी है, जैसे इस सैटर्न के अगल-बगल एक चक्र लगा हुआ है ना, तो जुपिटर के अगल-बगल भी एक रिंग है, एक चक्र लगा हुआ है। अब देखो जुपिटर इतना ज्यादा चमकदार होता है कि तुम इसे आसानी से आसमान में ढूंढ सकते हो। तुम्हें जुपिटर कहाँ दिखेगा, ये फिगर देख रहे हो आप, इस फिगर में देख लो आप कि कहां पर जुपिटर है, कहां पर सैटर्न है, ये आप यहां पर देख सकते हो। ठीक है, तो आप इस हिसाब से अंदाजा लगा लो कि हमारे स्काई के कौन से हिस्से में हमें जुपिटर देखने को मिलेगा। If you observe it with the help of a telescope, you can also see four of its large moons. अच्छा, अगर तुम इस जुपिटर को खुली आंखों से देखते हो तब तो ये जुपिटर बहुत ज्यादा छोटा तुम्हें दिखेगा, जैसे इस फिगर में मैंने दिखाया ना, बिल्कुल ऐसा दिखेगा। लेकिन अगर तुम इसी जुपिटर को टेलीस्कोप की मदद से देखते हो ना, तो तुम जुपिटर के अगल-बगल के चार उसके बड़े-बड़े मून्स को भी देख पाओगे। ठीक है, तो ये सारी चीजें थी हमारे जुपिटर के बारे में। Now let's learn about what actually is Saturn किसे कहते हैं। सैटर्न को हम हिंदी में शनि ग्रह कहते हैं। लोग कहते हैं ना तुम्हारी कुंडली पे शनि ग्रह आ गया है, मतलब शनि ग्रह जिसकी कुंडली पे आ जाता है समझ लो उसका बुरा टाइम शुरू हो जाता है। तो तुम लोग भी चेक करवा लेना कहीं तुम्हारे ग्रह में, कहीं तुम्हारे कुंडली में शनि ग्रह तो नहीं आ गया है। ठीक है, तो आज उसी शनि ग्रह के बारे में बात कर लेते हैं कि ये सैटर्न प्लेनेट कैसा होता है, क्या एटमॉस्फेयर है यहाँ का। चलो पढ़ते हैं कि beyond Jupiter is Saturn. Jupiter के आगे और अगर हम चले ना तो हमारा जो अगला प्लेनेट आएगा वो आएगा सैटर्न, जिसको हम शनि ग्रह भी कहते हैं। अब ये जो सैटर्न है ये येलो कलर का होता है, पीले कलर का होता है। अब सैटर्न को एक चीज बहुत ज्यादा ब्यूटीफुल बना देती है, वो है सैटर्न के रिंग्स। जो सैटर्न के अगल-बगल चक्र लगे हुए हैं ना, ये देखो फिगर में आप, एक बहुत ही प्यारा सा चक्र इस सैटर्न के अगल-बगल घूम रहा है। यही चक्र इस सैटर्न को बहुत ही प्यारा प्लैनेट बना देता है। These rings are not visible with the naked eye. अब ये जो तुम सैटर्न के चारों तरफ एक चक्र देख पा रहे हो ना, ये तुम खुली आंखों से आसमान में नहीं देख पाओगे। तुम्हें इसके लिए क्या करना पड़ेगा, टेलीस्कोप की मदद लेनी पड़ेगी। टेलीस्कोप से तुम आसानी से सैटर्न के अगल-बगल वाला जो रिंग दिख रहा है ना तुम्हें, ऐसा रिंग तुम टेलीस्कोप से देख सकते हो।
जुपिटर की तरह सैटर्न के पास भी बहुत सारे सैटेलाइट्स हैं, क्योंकि हमें पता है प्लैनेट्स जितना ज्यादा सन से दूर जाते हैं उतना ज्यादा सैटेलाइट्स उन प्लैनेट्स पे होता है। तो भाई सैटर्न तो हमारा जुपिटर से भी ज्यादा दूर है, तो सैटर्न के पास और ज्यादा सैटेलाइट्स होते हैं। One interesting thing about Saturn is that it is the least dense among all the planets. Its density is less than that of water. एक बहुत मजे की बात सैटर्न का क्या है पता है? सैटर्न को अगर तुम आसमान से निकालकर कहीं नदी में, कहीं पानी में फेंक दो ना, तो सैटर्न डूबेगा नहीं, इतना कम डेंसिटी होती है इसकी। डेंसिटी का मतलब पता है, फॉर एग्जाम्पल एक रूम में दो लोग हैं, एक रूम में दो लोग हैं तो इसकी डेंसिटी कम है, लेस है। और अगर एक रूम में बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे एकदम एकदम भरे पड़े हुए हैं, बहुत सारे लोग हैं, धक्का मुक्की हो रही है, तो समझ जाओ इसका डेंसिटी क्या है, हाई है। ठीक है, तो सैटर्न क्या है, सैटर्न एकदम खोखला है, इसकी डेंसिटी बहुत कम होती है, इतनी कम होती है कि अगर हम सैटर्न को आसमान से निकालकर किसी नदी में या समुद्र में फेंक देना तो ये सैटर्न तैरने लगेगा। यस, कुड यू बिलीव? ये देखो बूझो यही कर रहा है, बूझो ये देखो क्या कर रहा है, ये सोच रहा है कि काश मैं सैटर्न को स्पेस से निकालकर नदी में फेंक पाता तो ये सैटर्न नदी में तैरता, इतना ज्यादा हल्का होता है ये सैटर्न। ठीक है, तो सैटर्न के बारे में आपने पढ़ लिया कि ये सैटर्न होता क्या है। चलो अब हम आखिरी दो प्लैनेट्स के बारे में भी पढ़ लेते हैं कि what is Uranus and what is Neptune. These are the outermost planets of the solar system. अगर हम यूरेनस और नेपच्यून की बात करें ना, तो ये दोनों प्लैनेट्स Solar System के बाहर वाले प्लैनेट्स कहे जाते हैं, क्योंकि ये अर्थ से भी और सन से भी बहुत ज्यादा दूर हैं। They can be seen only with the help of large telescopes. हम इन यूरेनस को और नेपच्यून को, इन प्लैनेट्स को ना हम खुली आँखों से नहीं देख सकते। इनको देखने के लिए हमें बड़े-बड़े टेलीस्कोप लगाने की जरूरत पड़ती है। टेलीस्कोप क्या करता है, छोटी चीजों को बहुत बड़ा करके दिखाता है। ठीक है, तो अगर हमें यूरेनस और नेपच्यून को देखना हुआ तो हम इनको बड़ी-बड़ी टेलीस्कोप से देख सकते हैं। Like Venus, Uranus also rotates from east to west direction. Venus की तरह ये यूरेनस भी थोड़ा उल्टी खोपड़ी का है, ये भी थोड़ा उल्टी चाल चलता है। अच्छा, जैसे हमारा अर्थ है, अर्थ वेस्ट डायरेक्शन से मूव करते हुए जाता है ईस्ट डायरेक्शन की तरफ, और बाकी प्लैनेट्स भी ऐसा ही करते हैं, वो भी वेस्ट से ईस्ट की तरफ मूव करते हैं। लेकिन ये वीनस और यूरेनस, ये दोनों ऐसे प्लैनेट्स हैं जो ईस्ट से चलते हैं वेस्ट की तरफ मूव करते हैं, मतलब बिल्कुल अर्थ के अपोजिट। ठीक है, the most remarkable feature of Uranus is that it has highly tilted rotational axis. अगर एक बहुत ही स्पेशल फीचर के बारे में बात करूँ यूरेनस के, तो यूरेनस का एक बहुत ही स्पेशल फीचर है जो कोई और प्लेनेट नहीं करता है। वो क्या है? जो यूरेनस का एक्सिस है, जो यूरेनस का डंडा है, जिस डंडे पर यूरेनस रोटेट करता है, वो डंडा बहुत ज्यादा झुका हुआ है, बहुत ज्यादा टिल्टेड है, जिसकी वजह से क्या होता है, जिसकी वजह से जब कभी भी ये यूरेनस अपने ऑर्बिट में चलकर सूरज के चारों चक्कर लगाता है तो ऐसा लग रहा है कि ये जो यूरेनस है ये रोल कर रहा है। अच्छा, आपने अपने घरों में कार देखी होगी, कार के दो पहिए होते हैं और बीच में डंडे लगे होते हैं। इन डंडों की मदद से ये कार ऐसे गोल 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 घूम के सड़क पर चलती है। बिल्कुल ऐसे ही यूरेनस भी है। यूरेनस का एक्सिस इतना ज्यादा झुका हुआ है कि जब यूरेनस अपने ऑर्बिट में चक्कर लगाता है ना, तो ऐसा लगता है कि ये चल नहीं रहा है, बल्कि ये रोल कर रहा है, ये गोल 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 ऐसे पहिए की तरह घूम रहा है। ठीक है, तो ये यूरेनस का बहुत ही स्पेशल फीचर है। और ये स्पेशल फीचर क्यों है? क्योंकि इसका एक्सिस, यूरेनस का एक्सिस थोड़ा सा झुका हुआ है। ठीक है, समझ में आया अभी आपको यूरेनस के बारे में? The first four planets Mercury, Venus, Earth और मार्स, जो हमारे Solar System के शुरुआत के चार प्लैनेट्स हैं, कौन-कौन से? मरकरी, वीनस, अर्थ और मार्स। ये जो चारों प्लैनेट्स हैं ये सन से बहुत ज्यादा नजदीक हैं, इसलिए हम इन प्लैनेट्स को इनर प्लैनेट्स का नाम देते हैं। देखो यहां पर मैंने बताया था ना कि यूरेनस और नेपच्यून सबसे दूर वाले प्लैनेट हैं, इसलिए हम इनको आउटर मोस्ट प्लैनेट कहते हैं। और जैसे हमारा जो शुरुआत का चार प्लैनेट हो गया, मरकरी, वीनस, अर्थ और मार्स, ये सन के बहुत ज्यादा क्लोज हैं, इसलिए इन्हें हम इनर प्लैनेट्स का नाम देते हैं। और इनर प्लैनेट्स के पास बहुत कम मून होते हैं। जितना प्लैनेट सन से दूर जाएगा उतना ज्यादा मून हो जाएंगे उसके पास, जितना पास होगा सन के प्लैनेट उतना कम मून होगा। जैसे हमारा मरकरी और वीनस के पास तो बिल्कुल कोई मून नहीं है, अर्थ के पास अपना एक मून है, और अर्थ के पास जैसे जैसे अर्थ के बाद मार्स आता है, जुपिटर आता है, जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे उतना नंबर ऑफ मून्स उन प्लैनेट्स के पास है। ठीक है, the planets outside the orbit of Mars, जैसे कि जुपिटर हो गया, सैटर्न हो गया, यूरेनस हो गया और नेपच्यून हो गया, ऐसे प्लैनेट्स जो मार्स से भी थोड़ा सा आगे हैं, जैसे जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस और नेपच्यून, ये सन से बहुत ज्यादा दूर हैं, इसलिए हम इन्हें क्या कहते हैं? इसलिए हम इन्हें आउटर प्लैनेट्स कहते हैं। ठीक है, they have a ring system around them. The outer planets have large number of moons. जितने भी आउटर प्लैनेट्स हैं, चाहे वो जुपिटर हो गया, सैटर्न हो गया, नेपच्यून हो गया, यूरेनस हो गया, इन सभी प्लैनेट्स के अगल-बगल तुम देखोगे ना कि एक रिंग है, एक गोली सी चक्र लगी हुई है, लेकिन इनर प्लैनेट्स में ये रिंग नहीं होता है।
तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा यहाँ तक। चलो, some other members of the solar system, हमने 8 प्लैनेट्स के बारे में पढ़ लिया। अब हम Solar System के कुछ और चीजों के बारे में पढ़ते हैं कि और कौन-कौन सी चीज को Solar System का हिस्सा माना जाता है, Solar System का मेंबर माना जाता है। There are some other bodies which revolve around the sun. कुछ ऐसी और भी चीजें हैं जो सन के अगल-बगल चारों चक्कर लगाती हैं, उनके बारे में पढ़ लेते हैं। Let us learn about some of them. इसका सबसे पहला आता है हमारा एस्टेरॉइड्स। तुम लोग सोचते होगे ना कि एस्टेरॉइड, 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 बहुत सारे टीचर्स कहते हैं, व्हाट एक्चुअली इज एस्टेरॉइड? हमारे आसमान में ये कौन सी अजीबोगरीब सी चीज है जिसको हम एस्टेरॉइड कहते हैं? चलो थोड़ा ध्यान से पढ़ते हैं कि there is a large gap in between the orbits of Mars and Jupiter. ये देखो, ये जो ऑर्बिट है ये मार्स का ऑर्बिट है और ये है जुपिटर का ऑर्बिट। इन दोनों के बीच में काफी ज्यादा डिस्टेंस है और काफी ज्यादा डिस्टेंस होने की वजह से this gap is occupied by a large number of small objects that revolved around the sun. These are called asteroids. Asteroids can only be seen through large telescopes. अच्छा देखो, इस मार्स का रास्ता और इस जुपिटर का रास्ता, इन दोनों के बीच में इतनी ज्यादा दूरी है कि इसके बीच में ना बहुत सारी छोटी-छोटी चीज आ गई हैं। ये देखो, ये देख रहे हो तुम, बहुत सारी छोटी-छोटी चीज आ गई हैं। ये छोटे-छोटे स्मॉल रॉक्स हैं, ये स्मॉल रॉक्स हैं और इसी स्मॉल रॉक्स को जो मार्स और जुपिटर के ऑर्बिट के बीच में है, इन्हीं को हम एस्टेरॉइड्स कहते हैं। क्या कहते हैं? एस्टेरॉइड्स कहते हैं। समझ में आया? और ये जो देख रहे हो ना, ये पूरा रिंग लगा हुआ है अगल-बगल, ये रुको मैं तुमको फिर से दिखा देता हूं। ये देखो, ये देख रहे हो आप, इसको पूरा रिंग लगा हुआ है मार्स के बाद और जुपिटर के पहले। इस रिंग को ना, ये जो मार्स के बाद और जुपिटर के पहले तुम्हें ये देख रहे हो, ये छोटे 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 एस्टेरॉइड्स दिख रहे हैं ना, ये रिंग को हम एस्टेरॉइड बेल्ट का नाम देते हैं। क्या नाम देते हैं? एस्टेरॉइड बेल्ट का नाम देते हैं। बेल्ट का मतलब होता है रीजन, बेल्ट का मतलब होता है रीजन या किसी का इलाका, ठीक है। तो ये एस्टेरॉइड्स का इलाका है जहाँ पर बहुत सारे छोटे-छोटे एस्टेरॉइड्स हमें देखने को मिलेंगे। Asteroids can only be seen through large telescopes. यार हालाँकि ये जो एस्टेरॉइड्स होते हैं ना, माना कि मार्स के बाद और जुपिटर के बीच में दिखते हैं, लेकिन ये इतने ज्यादा छोटे होते हैं कि हम इन्हें खुली आँखों से देख नहीं सकते हैं। इनको देखने के लिए हमें टेलीस्कोप लगाने की जरूरत पड़ेगी। सो समझ गए क्या होता है एस्टेरॉइड? आई होप आपको समझ में आ गया होगा। नाउ एस्टेरॉइड्स के बाद जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है वो है कॉमेट्स। कॉमेट्स क्या होता है? आपने हिंदी में एक जरूर नाम सुना होगा जिसको आप कहते हो धूमकेतु।
धूमकेतु नाम सुना है कि नहीं आपने? धूमकेतु तारा, ठीक है। तो ये धूमकेतु यही हमारा कॉमेट्स ही है। Comets are also members of our solar system. बाकी प्लैनेट्स की तरह, एस्टेरॉइड की तरह ये कॉमेट भी हमारा Solar System का एक हिस्सा है। और ये जो कॉमेट्स होता है revolve around the sun in highly elliptical orbits. ये कॉमेट ना, ये सूर्य के चारों चक्कर अपने रास्ते पर लगाता है और इसका रास्ता कुछ अंडाकार होता है, हाईली एलिप्टिकल। एलिप्टिकल का मतलब अंडे के शेप का इसका रास्ता होता है, जिस रास्ते पर चलकर ये सूर्य के चारों चक्कर लगाता है। However their period of revolution round the sun is usually very long. लेकिन ये जो कॉमेट्स होते हैं ना, ये सन के चारों चक्कर लगाने में बहुत साल लगा देते हैं। अर्थ हमारा केवल एक साल में सूर्य के चारों चक्कर लगा देता है, लेकिन ये कॉमेट्स ना कई साल, कई सौ साल लगा देते हैं सूर्य के चारों चक्कर लगाने में। मतलब इनका पीरियड ऑफ रिवोल्यूशन ना बहुत ज्यादा होता है। अगर आपको कॉमेट्स देखना है ना, तो a comet appears generally as a bright head with a long tail. अगर आपको कॉमेट्स देखना है ना, तो कॉमेट्स कुछ ऐसा दिखता है। कॉमेट्स का ये जो आगे वाला हिस्सा होता है, इस हिस्से को हम हेड का नाम देते हैं, और ये जो पीछे वाला हिस्सा होता है ये पूंछ की तरह है, इसलिए हम इसको टेल का नाम देते हैं, ठीक है। तो ये जो आगे वाला हिस्सा होता है कॉमेट का, वो थोड़ा सा चमकदार होता है, थोड़ा सा ब्राइट होता है, और ये जो पूंछ होती है ये थोड़ी सी हल्की सी धुंधली होती है। The length of the tail grows in size as it approaches the sun. और एक और मजेदार बात बताऊं, जैसे जैसे ये कॉमेट सन के पास जाता है ना, इस कॉमेट की ये जो पूंछ होती है वो और लंबी होती जाती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ये जो कॉमेट्स होते हैं ना, ये किस चीज से बने हुए होते हैं? गैसेस से बने हुए होते हैं, आइस पार्टिकल से बने हुए होते हैं, जो कि जम चुके हैं, जो कि फ्रीज हो चुके हैं। अब जैसे जैसे ये कॉमेट सन के पास पहुंचेगा, तो सन के पास तो अपनी गर्मी है, गर्मी की वजह से ये कॉमेट का जो भी आइस है, जो भी गैसेस है ना, वो एवापोरेट होने लगता है, गायब होने लगता है। और यही गायब होते हुए हमें टेल की तरह दिखाई देता है, हमें पूंछ की तरह दिखाई देता है, ठीक है। समझ में आया? The tail of a comet is always directed away from the sun. मतलब ये जो पूंछ होती है ये हमेशा, फॉर एग्जांपल सन इधर है तो ये जो पूंछ है ये पीछे की तरफ रहेगी। मान लो सन इधर है तो इसकी पूंछ इस तरफ रहेगी, ठीक है। मान लो सन इधर है तो इस कॉमेट की पूंछ ये इस तरफ रहेगी। मतलब सन के बिल्कुल अपोजिट ये कॉमेट्स का जो पूंछ होता है, जो कॉमेट्स की टेल होती है वो होती है, वो पाई जाती है, ठीक है। आप देख सकते हो यहाँ पर कॉमेट्स होते कैसे हैं। डिफरेंट पोजीशन ऑफ कॉमेट्स इस पर्टिकुलर फिगर में दिखाया गया है कि कभी कॉमेट्स यहाँ पर होते हैं, कभी यहाँ पर, कभी यहाँ पर, तो ऐसा तो नॉर्मल बात है कि सभी प्लैनेट्स कभी-कभी अपने रास्ते में कभी यहाँ होते हैं, कभी यहाँ होते हैं, कभी यहाँ। बिल्कुल ऐसे ही कॉमेट्स भी होता है, वो अपने रास्ते में कभी यहाँ पाया जाता है, कभी यहाँ, कभी यहाँ, क्योंकि वो चारों चक्कर लगाता है ना सूर्य के, तो भैया ये पूरे रास्ते में वो कहीं भी पाया जा सकता है, ठीक है। Many comets are known to appear periodically. हम इंसान जानते हैं कि बहुत सारे कॉमेट्स ऐसे हैं जो समय-समय पर दिखाई देते हैं। जैसे कि अगर हम हैलिस कॉमेट की बात करें, हैलिस कॉमेट हर 76 इयर्स पर दिखाई देता है, मतलब हर 76 साल पर इस हैलिस कॉमेट को हम धरती से देख सकते हैं। जैसे कि आखिरी बार ये हैलिस कॉमेट ना 1986 में दिखाई दिया था। तो क्या तुम बता सकते हो कि अगला हैलिस कॉमेट कब दिखाई देगा? 1986 में प्लस कर दो 76 इयर्स, कितना आ जाएगा? आ जाएगा ना 2062। मतलब अब अगला हैलिस कॉमेट तुम दो हजार बासठ, 2062, मतलब आज से लगभग 40 साल बाद देखोगे अगर रहे तो, ठीक है। चलो, कुछ गलत धारणाएं भी हैं, कुछ गलत मान्यताएं हैं, कुछ गलत सोचना है हम इंसानों का इन कॉमेट्स को लेकर। हम इंसान क्या सोचते हैं पता है? कुछ लोग ऐसा सोचते हैं कि ये जो कॉमेट्स है ना, ये बुरी खबर लेके आते हैं, ये मैसेंजर्स ऑफ डिजास्टर्स होते हैं। मतलब जब कभी भी कॉमेट्स हमें आसमान में दिखाई देता है तो लोग सोचते हैं कि कुछ ना कुछ बुरा जरूर होने वाला है, जैसे कि कहीं ना कहीं वॉर होने वाली है, या कहीं कोई महामारी आने वाली है, या बाढ़ आ गई है, या सूखा आने वाला है, तभी ये कॉमेट्स दिखाई देता है। लेकिन ये बिल्कुल गलत है, ये बिल्कुल झूठ है और ये केवल एक गलत मान्यताएं हैं। अगर हमें कॉमेट दिखता है तो ये केवल नेचुरल फेनामेना है। ये जैसे कि हमें सन मून दिखाई देता है, जुपिटर सैटर्न दिखाई देता है, बिल्कुल ऐसे ही कॉमेट्स भी है। कॉमेट भी अपना काम कर रहा है, हम इंसान फालतू उसे डिस्टर्ब करके कहते हैं कि भैया कॉमेट दिखाई दे मतलब बुरी खबर है, कुछ ना कुछ गलत होने वाला है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये सब केवल गलत धारणाएं हैं जो पुराने लोगों ने बस मान लिया है, हम भी मानते आ रहे हैं, ठीक है। तो अभी आप पढ़े लिखे हो गए हो तो आप बिल्कुल इस चीज को नहीं मानना कि अगर हमें 76 ईयर बाद ये हेलिस कॉमेट दिखाई देता है तो इसे देखो, ना कि इससे डरो कि कुछ ना कुछ गलत होने वाला है, वॉर होगा, कहीं सूखा पड़ेगा, कहीं महामारी आने वाली है, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। Got it? Now our next topic is what is meteors and what is meteorites. English में इनका नाम तो आपने सुना ही होगा, हिंदी में मैं तुम्हें बता देता हूं कि इनको उल्का पिंड कहते हैं। क्या कहते हैं? उल्का पिंड कहते हैं। आपने कई बार न्यूज़पेपर्स में पढ़ा होगा कि उल्का पिंड हमारी धरती से टकराने वाला है। तो ये उल्का पिंड होता क्या है, चलो जान लेते हैं। एट नाइट ये उल्का पिंड तुम्हें रात में दिखेगा जब आसमान बिल्कुल साफ हो और आसमान में जब मून दिखाई ना दे, बिल्कुल आसमान एकदम साफ हो और आसमान में चंदा मामा ना निकले हो, तो तुम क्या देखोगे उस दिन? उस दिन तुम्हें कभी-कभी ना ब्राइट स्ट्रिक्स ऑफ लाइट, कभी-कभी जब आसमान बिल्कुल साफ होता है, बिल्कुल भी मून आसमान में दिखाई नहीं देता, तो तुम्हें ना कुछ सेकंड के लिए एक चमकदार लाइट दिखती है आसमान में।
यही चमकदार लाइट, यही ब्राइट स्ट्रिक्स ऑफ लाइट, इनको हम शूटिंग स्टार के नाम से हम इन्हें जानते हैं। आपने हिंदी में सुना होगा टूटता हुआ तारा, टूटता हुआ तारा आपने नाम सुना होगा ना। कभी-कभी टूटते हुए तारे से लोग विश मांगते हैं कि मेरी ये विश पूरी कर दो, मेरी ये विश पूरी कर दो। मुझे नहीं पता कि ये टूटता हुआ तारा इनकी विश कैसे पूरी कर देगा, पता नहीं, ये सब अंधविश्वास है। फिलहाल मेटियोराइट्स के बारे में पढ़ रहे हैं हम, तो पढ़ लेते हैं। तो कभी-कभी क्या होता है, जब आसमान बिल्कुल साफ होता है, जब मून दिखाई नहीं देता आसमान में, तो हमें ना कुछ सेकंड के लिए एक चमकदार लाइट दिखाई देती है। इसी चमकदार लाइट को हम शूटिंग Stars या टूटता हुआ तारा कहते हैं। Although they are not stars, ये शूटिंग Stars हम इन्हें कहते तो जरूर हैं, लेकिन ये Stars होते नहीं हैं। ये क्या होते हैं? ये छोटे-छोटे पत्थर होते हैं जिनको हम मेटियोर्स कहते हैं। मेटियोर्स क्या है? स्मॉल रॉक्स है, छोटे-छोटे पत्थर जो आसमान से आते हैं उन्हें हम मेटियोर्स कहते हैं। ठीक है, a meteor is usually a small object that occasionally enter the earth's atmosphere. ये मेटियोर्स क्या होता है? मेटियोर्स कोई छोटी सी चीज होती है, कोई छोटा सा पत्थर होता है जो कभी-कभी ना अपना रास्ता भटक के अर्थ के वातावरण में, अर्थ के एटमॉस्फेयर में आके गिर जाता है। At that time it has very high speed. जब भी, जब भी ये मेटियोराइट्स अर्थ के एटमॉस्फेयर में आता है ना, तो ये बहुत तेजी से आता है, और जैसे ही ये अर्थ के एटमॉस्फेयर में आता है, आपको पता है कि अर्थ के एटमॉस्फेयर में क्या है? एयर है। तो जब हवा का दबाव इस मेटियोराइट्स पर पड़ता है, इस मेटियोर्स पर पड़ता है ना, तो ये जल जाती है, ये ग्लो कर जाती है, और ग्लो करके ना हवा में भाप बन के गायब हो जाती है। इसी वजह से that is why the bright streak last for a very short time. और इसी वजह से क्या होता है कि जो हमें टूटता हुआ तारा होता है ना, बस कुछ सेकंड के लिए दिखाई देता है। क्यों? क्योंकि ये वो शूटिंग Stars होते हैं, जब ये अर्थ के एटमॉस्फेयर में एंटर करते हैं ना, तो अर्थ के एटमॉस्फेयर में क्या है? एयर है। आपको पता है ना, एयर एक फ्रिक्शनल फोर्स लगाता है जिसका नाम होता है ड्रैग। ड्रैग किसे कहते हैं? जो हवा का दबाव और जो पानी का दबाव पड़ता है किसी चीज पर, उसको हम ड्रैग फोर्स का नाम देते हैं। तो ये जो मेटेरॉइड्स होते हैं, ये जो छोटे-छोटे पत्थर होते हैं ना, जब अपना रास्ता भटक के अर्थ के एटमॉस्फेयर में आ जाते हैं तो हवा का दबाव इनके ऊपर पड़ने लगता है। जब हवा का दबाव पड़ता है तो भाई ये जल जाएँगे, ग्लो कर जाएँगे। अब कोई भी चीज है घिसने की वजह से वो जल जाती है, आपको पता है ना, कोई दो चीज एक दूसरे से रगड़ो आप तो वो चीज जल जाती है। तो बिल्कुल यही मेटेरॉइड्स जैसे ही अर्थ के एटमॉस्फेयर में पहुँचता है ना, ये जल जाता है और जल के हवा में भाप बन के गायब हो जाता है। और यही कारण है कि ये जो मेटियोर्स होते हैं ना, वो हमें केवल कुछ समय के लिए दिखाई देते हैं, कुछ सेकंड के लिए दिखाई देते हैं। हम इंडियन लोग इसे टूटता हुआ तारा कहते हैं, और कुछ लोग तो ये भी मानते हैं कि अगर तुम टूटते हुए तारे से कुछ मांग लेते हो तो तुम्हारी विश पूरी कर देता है। कुछ ऐसा नहीं होता, सब अंधविश्वास है। ठीक है, अब देखो, अभी तो हमने मेटियोर्स के बारे में पढ़ लिया कि मेटियोर्स क्या होते हैं। मेटियोर्स स्मॉल रॉक्स होते हैं जो कि गलती से अर्थ के एटमॉस्फेयर में चले आते हैं और जैसे ही वो अर्थ के एटमॉस्फेयर में आते हैं तो इनके ऊपर एयर का दबाव पड़ता है, प्रेशर पड़ता है, जिनकी वजह से ये जल के हवा में ही गायब हो जाते हैं। Now what is meteoroids? Meteoroids किसे कहते हैं? एक्चुअली मेटेरॉइड ना लार्ज रॉक्स होते हैं, मेटियोर्स स्मॉल रॉक्स होते हैं और ये जो मेटेरॉइड्स होते हैं ये लार्ज रॉक्स होते हैं, ये बड़े-बड़े पत्थर होते हैं। देखो होता क्या है कि कभी-कभी ये जो मेटियोर्स होते हैं ना ये बहुत बड़े होते हैं और जब बड़ा मेटियोर से कोई बड़ा पत्थर है तो वो आसानी से अर्थ के एटमॉस्फेयर में एंटर कर जाएगा और कहीं अर्थ पे गिर भी सकता है, कहीं भी अर्थ पर गिर सकता है। The body that reaches the earth is called a meteoroid. अब ये जो बड़ा पत्थर है ये अगर एटमॉस्फेयर में आएगा तो इसे थोड़ा सा टाइम लगेगा ना एवापोरेट होने में, जलने में, एवापोरेट होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। जितना टाइम इसको एवापोरेट होने में लगेगा तब तक तो ये धरती पे गिर जाता है। और भैया जब गिर जाता है तो इसी को हम उल्का पिंड का नाम देते हैं, मेटेरॉइड का नाम देते हैं। अब हम इंसानों ने ना इस मेटेरॉइड का भी फायदा उठाना स्टार्ट कर दिया है। क्या है कि जो हमारे वैज्ञानिक लोग हैं ना इस मेटेरॉइड के बारे में जांच पड़ताल कर रहे हैं और इस मेटेरॉइड से वो ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारा जो Solar System है ना वो किस चीज से बना हुआ है, कितना टाइम पुराना है, मतलब नेचर ऑफ द मटेरियल। ये उल्का पिंड कौन से मटेरियल से बना हुआ है ये साइंटिस्ट पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं। अगर साइंटिस्ट को ये पता चल गया ना तो वो ये भी पता लगा लेंगे कि हमारे Solar System में जो अलग-अलग प्लैनेट्स हैं वो किस मेटल्स से या किस मटेरियल से बने हुए हैं। ठीक है, ये मेटेरॉइड्स हमें ये भी बताते हैं कि Solar System हमारा कितना पुराना है, Solar System कितने टाइम पहले बना था, ये भी हम वैज्ञानिक लोग इस मेटेरॉइड के बारे में जांच पड़ताल करके पता लगा सकते हैं। तो ये उल्का पिंड कभी-कभी धरती में नुकसान भी दे देता है भाई, भारी नुकसान करता है। अगर धरती के किसी हिस्से में बड़ा सा पत्थर गिरेगा तो नुकसान तो करेगा ना, बिल्कुल करेगा। लेकिन इसी पत्थर को साइंटिस्ट लोग अपने काम में ले आते हैं, वो इस पत्थर की जांच पड़ताल करते हैं ताकि उन्हें यह पता चल सके कि Solar System कब बना हुआ था, किस मटेरियल से बना हुआ है। ठीक है, चलो आगे देख लेते हैं कि यार मेटियोर सोर्स किसे कहते हैं। सोर्स का मतलब पता है ना, बौछार। यस बिल्कुल, जो छोटे-छोटे पत्थर हमारे अर्थ पर ऐसे बौछार करते हैं ना, ऐसे गिरते हैं छोटे-छोटे पत्थर, तो उन्हीं को हम मेटियोर सोर्स कहते हैं। देखो, when the earth crosses the tail of a comet, हमने कॉमेट को पढ़ा कि कॉमेट क्या होता है। कॉमेट ऐसा कुछ पूंछ वाला जिनको हम पुच्छल तारा कहते हैं। कॉमेट्स क्या होता है, अभी हमने कॉमेट्स के बारे में पढ़ा ना, कॉमेट्स को हम पुच्छल तारा कहते हैं। तो जब जो हमारा अर्थ होता है वो सन के चारों चक्कर लगाते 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 जब इसकी पूंछ से, इस कॉमेट के इस कॉमेट के पूंछ के पास से गुजरता है ना, जब हमारा अर्थ यहाँ से गुजरता है ना, तब छोटे-छोटे पत्थरों की बारिश होने लगती है इस अर्थ पर। कैसे होती है पता है? ये वीडियो देखो आप, इस वीडियो में जैसा दिख रहा है ना, बिल्कुल ऐसे ही मेटियोर शोअर्स होते हैं, छोटे-छोटे पत्थर हमारे अर्थ पर गिरने लगते हैं। और ये कब होता है? ये तभी होता है जब हमारे सन के चारों चक्कर लगाते हुए ये जो हमारा अर्थ है ना, वो कॉमेट के पूंछ तक पहुँच जाता है, तभी ये मेटियोर के बौछार हमें देखने को मिलते हैं। ठीक है, अब तुम ये भी जान सकते हो कि अगला मेटियोर सोअर्स कब होगा। अभी इस साल 2021 में 2 या 3 जनवरी को इंडिया में देखने को मिला था मेटियोर्स। अब अगला कब देखने को मिलेगा? 21 या 22 अप्रैल, इसी साल 21 या 22 अप्रैल को तुम मेटियोर शोअर्स देख सकते हो लाइव। ठीक है, तो देखना यार, मतलब इंटरनेट से ही देख लेना, मजा आएगा। चलो, our next topic is what is artificial satellites. अच्छा, आपने सैटेलाइट्स का तो नाम सुना होगा ना, जैसे मून हमारा एक सैटेलाइट है, लेकिन मून एक नेचुरल सैटेलाइट है। क्या है? मून एक नेचुरल सैटेलाइट है। सैटेलाइट का मतलब क्या होता है पता है? सैटेलाइट मतलब जो हमारे अर्थ के अगल बगल कोई भी चीज घूमती है तो उस चीज को हम सैटेलाइट कहते हैं। जैसे मून हमारे अर्थ के अगल बगल घूमती है तो ये हमारा नेचुरल सैटेलाइट हो गया। ऐसे ही बहुत सारे इंसानों ने सैटेलाइट्स बना दिया है जो अर्थ के चारों चक्कर घूमती है और अर्थ के कई सारे काम को आसान करती है। चलो आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स के बारे में पढ़ लेते हैं। You must have heard that there are a number of artificial satellites which are orbiting the earth. तुमने सुना होगा, नहीं सुना होगा तो आज जान लो कि हम इंसानों द्वारा ना कई सारे ऐसे सैटेलाइट्स बनाए गए हैं जो अर्थ का चारों चक्कर घूम घूम कर लगाती हैं। क्यों लगाती हैं? तुम सोचते होगे कि ये आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स नेचुरल सैटेलाइट्स से अलग कैसे हैं? मतलब जो हमारा मून होता है वो भी तो अर्थ के चारों चक्कर लगाता है, ये भी तो सैटेलाइट कहलाता है। तो हम इंसानों को इस आर्टिफिशियल सैटेलाइट को बनाने की क्या जरूरत पड़ गई? ये कभी-कभी तुम सोचते होगे ना। चलो मैं तुम्हें आंसर दे देता हूँ। देखो, ये जो आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स होते हैं ना, ये हम इंसानों ने बनाया हुआ है। आर्टिफिशियल का मतलब ही होता है नकली, जो हम इंसानों ने बनाया हुआ है। ठीक है, they are launched from the earth, they revolve around the earth much closer than Earth's natural satellite the moon. सबसे इंपॉर्टेंट काम क्या है आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स का कि जो अर्थ है, ये हमारा अर्थ है, अर्थ के अगल बगल मून, मून है पक्का, हमें पता है कि मून अर्थ के अगल बगल घूमता है, लेकिन मून ना अर्थ से थोड़ा सा दूर है।
अब इसीलिए हम इंसानों ने आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स बना दिए हैं जो अर्थ के काफी ज्यादा पास हैं, जो अर्थ के अगल-बगल घूमते हैं। क्यों घूमते हैं मैं बताता हूं क्यों घूमते हैं ये आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स, ठीक है। देखो इसके पहले ये जानो कि इंडिया ने ना बहुत सारे आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स लॉन्च कर दिए हैं अब तक। जैसे कि हमारा सबसे पहला आर्टिफिशियल सैटेलाइट था आर्यभट्ट। आपको पता होगा कि व्हाट इज द फर्स्ट या which is the first artificial satellite of India, क्या होगा? आर्यभट्ट। आर्यभट्ट हमारे इंडिया द्वारा लॉन्च किया गया सबसे पहला आर्टिफिशियल या मैन मेड सैटेलाइट कहलाता है, ठीक है। कुछ और भी सैटेलाइट हम इंडियंस ने लॉन्च किया है, जैसे इनसैट हो गया, आईआरएस हो गया, कल्पना वन हो गया, एड्यूसैट हो गया। ये कुछ ऐसे आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स हैं जो इंडिया अब तक लॉन्च कर चुका है। ये ऐसे कुछ आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स हैं जिसे इंडिया अब तक लॉन्च कर चुका है। इनके नाम याद रखना, कभी एग्जाम में डायरेक्टली पूछ सकता है कि name some artificial satellites launched by India, तो दे देना आप कुछ भी कह देना, कह देना कि भैया आर्यभट्ट है, इनसैट है, आईआरएस है, कल्पना वन है, एड्यूसैट है, तो ये नाम उन्हें तुम बता देना, ठीक है। अब आगे देखो पढ़ लेते हैं कि ये जो आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स हैं ये हमारे कहां पर काम आते हैं। देखो यहीं पर एक क्वेश्चन बनता है कि what, what are the uses of, what are the uses of artificial satellites? Artificial satellites हमारे किस काम में आते हैं? चलो यहां पर लास्ट पैराग्राफ में हम इसे पढ़ेंगे। देखो artificial satellites have many practical applications, बहुत सारे काम करते हैं ये आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स। क्या-क्या काम करते हैं? देखो they are used for forecasting weather. हम मौसम का पता एक दिन पहले ही इंटरनेट पर अपलोड हो जाता है। इंटरनेट पर कल कैसा मौसम होने वाला है हमें पहले ही पता चल जाता है। तो कैसे पता चलता है? इन सैटेलाइट्स की वजह से पता चलता है। ट्रांसमिटिंग ऑफ टेलीविजन, आपके घरों में केबल का कनेक्शन आया है, डिश टीवी का कनेक्शन आया है, आपने टाटा स्काई लगवाया है, तो ये जो आपकी टीवी का डेटा केबल है ना, ये भी इसी सैटेलाइट की वजह से चलता है। सैटेलाइट्स क्या करते हैं? सैटेलाइट्स आसमान में होते हैं। ये क्या करते हैं कि टीवी कंपनी से जो भी हमारा ऑपरेटर है, चाहे हमारा वो टाटा स्काई हो गया, चाहे वो डिश टीवी हो गया, टीवी कंपनी से सिग्नल को लेती हैं और हमारे घरों तक पहुंचा देती हैं। तो ये काम होता है हमारे आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स का। और क्या काम होता है इनके अलावा? देखो टेलीविजन के सिग्नल्स तो ये भेजते ही भेजते हैं, रेडियो सिग्नल्स के लिए भी ये आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स बहुत काम आते हैं। जैसे जहां पर रेडियो का टावर होता है, इस टावर से ये सिग्नल्स उठाते हैं और हमारे घरों में जो रेडियो रखा है वहां तक इस सिग्नल को पहुंचाते हैं। तो यहां भी काम आता है आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स। और भी बहुत जगह, जैसे हम टेलीफोन से बात करते हैं ना, हम टेलीफोन से, मोबाइल से आज बात कर पाते हैं, तो आपको पता है आप दिल्ली में बैठकर लुधियाना वालों को फोन कर लेते हो। कैसे?
इन सैटेलाइट्स की वजह से। सैटेलाइट्स दिल्ली वालों से सिग्नल लेता है, फिर लुधियाना में कनेक्ट कर देता है। तो ये भी एक काम होता है आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स का। हम रिमोट सेंसिंग, रिमोट सेंसिंग का मतलब होता है इंटरनेट। हम इंटरनेट चला पाते हैं वो भी किस वजह से? वो भी इन्हीं सैटेलाइट्स की वजह से। हमारे मोबाइल में जो टावर होता है, हमारे मोबाइल में जो टावर होता है, ये टावर किस चीज से आता है? ये टावर आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स ही प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो आप बस इतने पैराग्राफ को लिख दोगे ना, आपको पूरा नंबर मिल जाएगा कि what are the uses of artificial satellite. So this is all about this chapter. अभी आई थिंक कि आपको ये चैप्टर समझ में आ गया होगा। देखो यहां पर बहुत सारे सैटेलाइट्स दिए गए हैं जो अर्थ के चारों चक्कर लगाते हैं। ये देखो अर्थ के बिल्कुल पास में आकर ये अर्थ के चारों चक्कर लगाते हैं, ठीक है। सैटेलाइट्स के हमने यूजेस भी पढ़ लिए कि सैटेलाइट भैया लगभग हर चीज जो आज मॉडर्न टेक्नोलॉजी में यूज होता है, लगभग हर चीज में यूज होती है ये सैटेलाइट्स। जैसे मौसम का हाल बताने में, टेलीविजन का सिग्नल पहुंचाने में, रेडियो का सिग्नल पहुंचाने में, हम मोबाइल के, मोबाइल फोन के टावर से हम बात करते हैं तो ये बात, ये कनेक्शन कैसे हो पाती है? आर्टिफिशियल सैटेलाइट ही करती है। इंटरनेट हम चला पाते हैं, किसकी वजह से चला पाते हैं? आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स की वजह से ही चला पाते हैं। So this is all about the chapter. I hope you loved this chapter. थोड़ा लंबा था, थोड़ा टाइम जरूर लगा, बट आखिरकार इस चैप्टर को भी हमने बाकी चैप्टर्स की तरह फिनिश कर दिया है। नेक्स्ट वीडियो में हम चैप्टर नंबर 18 को लेकर आएंगे। तब तक बने रहिए हमारे चैनल के साथ। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो एक जबरदस्त शानदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।